दोस्तों 8 मई 2024 वैशाख अमावस्या पांच कन्नेर वाला उपाय करेगा आपको मालामाल। दोस्तों श्री शिवाय नमस्तभ्यम हर हर महादेव। दोस्तों पूज्य गुरु जी के अनुसार वैशाख अमावस्या के दिन किए जाने वाला कन्नेर के फूल का काफ़ी चमत्कारिक उपाय पूज्य गुरु जी ने अपनी कथा में बताया है। दोस्तों इस उपाय को करने से आपके घर की गरीबी दूर हो जाएगी, घर में धन धान्य की वृद्धि होने लगेगी और आप बहुत जल्दी मालामाल हो जाएंगे। पूज्य गुरु जी के अनुसार अगर आपकी कोई ऐसी मनोकामना जो काफ़ी समय से अटकी हुई है, पूरी नहीं हो पा रही है, बहुत सारे उपाय कर लिए, बहुत सारे टोने टोटके कर लिए, फिर भी आपको कोई अच्छा रिजल्ट नहीं मिला है, तो पूज्य गुरु जी ने अमावस्या के दिन किए जाने वाले कन्नेर के फूल के काफ़ी चमत्कारिक उपाय के बारे में बताया। तो चलिए दोस्तों जानते हैं पूज्य गुरु जी के अनुसार बताए गए इन उपायों के बारे में। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हाथ जोड़कर विनती है कि अगर आप महादेव को सच्चे दिल से मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दें और दबा करके शेयर करें। साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल या श्री शिवाय नमस्तभ्यम जरूर लिखें, जिससे कि आपकी जो भी मनोकामना है उसे महादेव जल्दी से जल्दी पूरी कर दें। दोस्तों देखिए, पूज्य गुरु जी के अनुसार हर इंसान के जीवन में मुश्किलें आती हैं। हालांकि हम सभी में से अधिकतर लोग मुश्किलों से लड़ने के हर संभव प्रयास करते हैं, लेकिन कई बार कड़ी मेहनत करने के बाद भी हमें परेशानियों से मुक्ति नहीं मिल पाती। ऐसी स्थिति में पूज्य गुरु जी ने इन मुश्किलों से निकलने के उपाय बताए हैं। दोस्तों पूज्य गुरु जी के अनुसार इन उपायों को करने से जीवन की कई समस्याओं और मुश्किलों से आसानी से निकाला जा सकता है। इन उपायों में से एक है कन्नेर का फूल का उपाय। आइए जानते हैं इस फूल से जुड़े कुछ उपाय जो आपके लिए काफ़ी लाभकारी साबित होंगे। दोस्तों कन्नेर के फूल बेहद ही खूबसूरत होते हैं। कई देवी देवताओं को कन्नेर के फूल प्रिय हैं, इसलिए इन्हें पूजा में कन्नेर के फूल चढ़ाए जाते हैं। इसके अलावा पूज्य गुरु जी के अनुसार वास्तुशास्त्र में भी कन्नेर के पौधे और कन्नेर के फूलों को बहुत ही महत्व दिया गया है। पूज्य गुरु जी के अनुसार कन्नेर के पौधे को घर में लगाने से कई फायदे होते हैं। साथ ही कन्नेर के फूल के चमत्कारिक उपाय खूब धन दौलत दिलाते हैं। पूज्य गुरु जी के अनुसार वैशाख की अमावस्या के दिन शाम के समय रात्रि में आपको पांच कन्नेर के फूल का उपाय करना है। इस उपाय को करने से आप बहुत जल्दी मालामाल हो जाएंगे। इस उपाय को करने के लिए दोस्तों आपको पांच कन्नेर के फूलों के साथ साथ पांच बेलपत्री लेनी है, जो कि साबुत और कहीं से भी टूटी या फिर खंडित नहीं होनी चाहिए। साथ में दोस्तों पांच साबुत चावल के दाने लें और एक लोटा जल। दोस्तों अब तीनों चीज़ों को आप अमावस्या के दिन शाम के समय रात्रि में आप किसी भी शिव मंदिर में लेकर चले जाएं, जो भी आपके घर के आसपास शिवलिंग हो उसके पास। वहां जाकर दोस्तों सबसे पहले आपने जो बेलपत्री ली है उन बेलपत्रियों को एक एक करके शिवलिंग के ऊपर अर्पित करें। दोस्तों बेलपत्री अर्पित करते समय आप श्री शिवाय नमोस्तभ्यम मंत्र अपने मन में बोलते रहें। फिर उसके बाद जो आपने चावल लिए हैं, अब चावलों को एक एक करके बेलपत्री पर अर्पित कर दें। चावल भी अर्पित करते समय आपको श्री शिवाय नमोस्तभ्यम मंत्र का स्मरण करना है। इतना करने के बाद दोस्तों अब देखिए पांच कन्नेर का फूल जो आपने लिया है, इसमें से आपको सबसे पहला कन्नेर का फूल माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर अर्पित करना है। पूज्य गुरु जी ने कई कथाओं में आपको बताया, कई उपायों में बताया कि माता अशोक सुंदरी का जो स्थान होता है वो डंडी वाला भाग होता है दोस्तों, जो कि शिव जी की सबसे छोटी बेटी है माता अशोक सुंदरी। उन्हें अपनी मनोकामना कहते हुए आपको कन्नेर का फूल अर्पित करना है। अब देखिए कन्नेर का फूल जो आप अर्पित करेंगे तो जो कन्नेर का आगे वाला भाग है खिला हुआ वो आपको शिवलिंग की तरफ रखना है और जो डंडी वाला भाग है वो आपको जिस तरफ जल नीचे की तरफ बहकर जाता है उस तरफ रखना है। अब दूसरा फूल आपको शिवलिंग के ऊपर अर्पित करना है, ठीक है। अब दूसरा फूल जब आप अर्पित करेंगे तो उसका जो खिला वाला भाग है वो आपको करना है अशोक सुंदरी की तरफ और जो डंडी वाला भाग है वो आपको विपरीत तरफ करना है, ठीक है। अब उसके बाद तीसरा फूल आपको भगवान गणेश को अर्पित करना है अपने घर की धन से जुड़ी समस्या को बोलते हुए, जो कि उल्टे हाथ की तरफ भगवान गणेश का स्थान होता है माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर। अब चौथा फूल आपको भगवान कार्तिकेय वाले स्थान पर अर्पित करना है, जो कि सीधे हाथ की तरफ। पांचवा फूल आपको माता पार्वती के हस्त कमल पर अर्पित कर देना है, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों आपने जो एक लोटा जल लिया है उस जल को ओम नमः शिवाय बोलते हुए शिवलिंग के ऊपर धीरे धीरे अर्पित कर दें। और दोस्तों शिवलिंग के पास दो मिनट बैठकर अपनी जो भी मनोकामना है, जो भी आपकी समस्या है, उसे महादेव से बोलकर अपने घर चुपचाप चले आएं। पूज्य गुरु जी के अनुसार इस उपाय को करने से दोस्तों आप बहुत जल्दी मालामाल हो जाएंगे, आपकी जो भी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी और हमेशा महादेव की कृपा से आपको हर काम में सफलता मिलेगी। तो दोस्तों अगर आपको पूज्य गुरु जी के अनुसार बताया गया उपाय अच्छा लगा हो तो फटाफट से इसे लाइक करें, शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव या श्री शिवाय नमोस्तभ्यम जरूर लिखें, जिससे कि आपकी जो भी मनोकामना जल्दी से जल्दी महादेव उसे पूरा कर दें।